हेलो शुदेंट्स पावर सिरीज अब रहेल नंबर्स का फिफ्थ वीडियो वेलकम आला फियो कन्वर्जन्स अब पावर सिरीज का भी ये फिफ्थ वीडियो है मैं योगंदर भादुर सिंग और मेरा चैनल गनित पर और मेरा मिशन तेरा तुछको अरपन मुफ्थ में दी जारी सुविधाओं का अब लाव उठाएं अगरों को भी हमारे इस मिशन से जोड़ है पावर सिरीज के नाम पर एक नई प्लेलिस्ट हम बना रहे हैं समय उसी का करम चल रहा है उस प्लेलिस्ट का पांच्वा वीडियो है इस प्लेलिस्ट में हम पावर सिरीज की बातचीत इकठे कर दे रहा है एक हमारी प्लेलिस्ट है इनफानेट सिरीज की उसमें 30 वीडियो हैं 30 वीडियो है उसमें भी पावर सिरीज जगा जगा पे जगा जगा पे आया हुआ है कुछ वीवर्स की डिमांड बर पावर सिरीज की अलग से प्लेलिस्ट बनाने का प्रोजेक्ट हमने बनाया वही चल रहा है तो पहले तो कन्वर्जेंस आप पावर सिरीज हम आपको बता रहे हैं फिर रेडियस आप कन्वर्जेंस बताएंगे आपको पावर सिरीज का और फिर दो बहुत ही मसवर थेरम से एबिल्स थेरम, टॉबर्स थेरम उसको बताएंगे इन्फानेट सिरीज दो प्रकार का होता है पाजिटिव टर्म सिरीज और आल्टरनेटिंग टर्म सिरीज तो पावर सिरीज भी दो प्रकार के होगे चार वीडियो तक हम लोग Positive Terms Power Series के Convergence की चर्चा किये हैं और इस एक वीडियो में हम Convergence of Alternating Terms Power Series की चर्चा करेंगे हैं Positive Terms Power Series के Convergence को चेक करने के लिए कोई भी कुश्चन आपके सामने है बुद्धिविवेक से काम करना है आपको लेकिन हमने एक मोटा-मोटा Working Method Algorithm डिजाइन कर दिया है कि अगर Power Series है उसके Convergence को चेक करना है तो आप Start कहा से लें? Ratio Test से Ratio Test जब फेल कर जाए तो लक्षणों के आधार पे Symptoms के आधार पे Different Different Test लगाना है कहीं-कहीं Exceptions भी होते हैं, जैसे एक कुश्चन हमने Exceptional बताया था आपको ऐसे Exceptional Questions आपके दिमाग में होने चाहिए इतना भ्यास हो, X प्लस X प्लस 1 प्लस 1 बाई 2 प्लस X प्लस X to the power 1 प्लस 1 प्लस 1 बाई 2 प्लस 1 बाई 3 प्लस 1 यह बड़ा बचितर Power Series है इसको हम Ratio Test से शुरू करते हैं तुरंत ही Ratio Test फेल कर जाता है फिर Log Test के जो लच्छन आपको सामान ने तया बताये गए हैं वो लच्छन इसमें नहीं मोजूद है बावजूद इसके हम इसमें Ratio Test फेल होने के बाद Log Test लगाते हैं और Log Test फेल होने के बाद तो निश्चित रूप से Definitely Second Log Test ही लगा जाता है वो ही इसमें हम लगाते हैं तो ऐसे जो कुछ exceptional example से उन्हें याद भी रखना चाहिए In general Ratio Test अगर फेल कर जाए तो हम फिर दो हिस्स्व में बाढ़ देते हैं Discrimination को Limit n tends to infinity Un upon Un plus 1 does not does not involve sorry does not involve E एक भाग यह है और दूसरा भाग है Limit n tends to infinity Un upon Un plus 1 involves E इस limit का जो मान निकालोगे उसमें E दिखाई न पड़े और इस limit के मान में E दिखाई पड़े तो इस case में Log Test लगा जाता है इस case में Log Test जनरली लगा जाता है इन जनरल सामान ने तया बहुत आया ब्यापक ग्रूप से लगा जाता है exceptional cases को छोड़ गए जैसे भी हम exception की चर्चा कर रहे था और जब यह involve ना करे तब फिर PTS test जिसको negative test भी कहते है PTS test if UN is a balanced fraction balanced fraction फिर नमबर दो पर comparison test comparison test if UN is an imbalanced fraction फिर नमबर तीन रावी स्ट रावी स्ट रावी स्ट इफ UN is a fraction of factors fraction of factors यही लच्छन आपकों बतायते है कि इस limit में इइ involve ना हो तो ratio test फेल होने के बाद हम इस लच्छन पर PTS test लगाते हैं इस लच्छन पर comparison test लगाते हैं और इस symptom पर रावी स्ट लगाते हैं रावी स्ट फेल होने पर निश्यत रूप से दिमार्गन बर्टरान टेस्ट ही लगता है ओके और comparison test तो फेल करेगा ना comparison test क्यों फेल करेगा जब दो सिरीज compare की जाती है इस लच्छन पर हम log test लगाते हैं एक exception छोड़ के एक ही exception है वही जो हमने आपको बताया था भी यही आपको सब बताया गया था लेकिन जब बात उठती है alternating terms power series की convergence की तो उसके लिए कोई निश्चित algorithm design नहीं किया जा सका है alternating terms power series के convergence की जाच के लिए कोई निश्चित विध निर्धारित नहीं की जा सकी है वह आपको अपने बोधि विएक से करना पड़ेगा तो मैं एक example सिर्फ इसको करके छोड़ दूँगा क्या करूँगा जब बहुत questions आपको मिलेंगे ही नहीं alternating terms power series पे आपको numericals नहीं मिलेंगे एक के दुक्के numericals उसमें से एक बहतरी निमरकल आपको हम बता दे रहें logarithmic series के 7 examples सब तक हो चुके है example 8 उसी करम में देखाए हाँ पहले तो हम लोग थोड़ा सा heading wedding डाल के लिखा पढ़ ही कर ला है बोल तो गाए हम सब convergence of convergence of alternating terms power series there is no special algorithm हाँ यह लिखे तु दस्तावेज आपकों दे रहे there is no special algorithm to test the convergence of alternating terms alternating terms power series I will look at example number 8 discuss the convergence of the logarithmic series discuss the convergence of the logarithmic series sigma n varies from 1 to infinity minus 1 whole to the power n plus 1 x to the power n upon n x greater than 0 x to the power n upon n x positive चलिए n equal to 1 रखिए n equal to 1 minus 1 पर 2 पावर निक positive x to the power 1 मने x और अपान 1 मने सिर्फ x 2 रखिए गा तो यहाँ 3 पावर होके negative हो जाएगा minus x square upon 2 plus x cube upon 3 minus x to the power 4 upon 4 plus so on add infinitum और अब लिख दीज़े x positive तो terms are alternately positive negative positive negative तो यही है alternating terms power series यह sigma a n x to the power n जैसा है के नहीं है ना भाई सभी में a n है और x to the power कुछ है तो यह power series है ऐसा expression को power series कहते है x unknown होता है इसमें ठीक आगे बढ़े कि आप इस expansion को पैचान रहे हैं यह किसका expansion है यह सिकमा तो न हो फाच traz很多 अपन फॉपर नपन अफन रहे हैं series, then un is equal to x to the power n upon n and un plus 1 is equal to x to the power n plus 1 upon n plus 1 implies that un upon un plus 1 is equal to n plus 1 upon n into x to the power n upon x to the power n plus 1 is equal to n plus 1 upon n into 1 upon x number 1. अब हम x पर condition डाल करके बात्चीत करेंगे, x से एक से छोटा है, x से एक की बराबर है, x से एक से बड़ा है, तो पहली condition हम ले रहा है, x एक से छोटा है, when x less than 1, in this case, 1 upon x greater than 1 होगा, अगर x एक से छोटा है, तो 1 upon x एक से बड़ा होगा, now, un upon un plus 1 is equal to n plus 1 upon n into 1 upon x equals to 1 plus 1 upon n into 1 upon x, ध्यान से देखिए, आगे बड़े, यह, this is a number greater than 1 and this is a number greater than 1, तो greater than 1 number है, यह भी greater than 1 number है, दोनों का multiply करेंगे, तो greater than 1 होगा, greater than 1, for all n greater than or equal to 1, कारल लिखना जाल लिखना लिगने, जैने, in the sense, 1 plus 1 by n is greater than 1, 1 by x is also greater than 1, implies that un is greater than un plus 1, for all n greater than or equal to 1, तो च्राम मतलभ हो इच का, U1 is greater than U2 U2 is greater than U3 U3 is greater than U4 यहने terms are numerically decreasing numerically इसलिए बोल रहा है क्योंकि series के terms ऐसे हैं और अगर हम सिर्फ इतना लेंगे तो numerical value क्यों ले रहा है यह जो chin बताने वाला है sign बताने वाला यह जो tool है इसको null है तो numerical value तो ले रहा है it means that it means that the terms are numerically decreasing numerically decreasing अब ETS के बारे में alternating term series के बारे में आपको मालूम है when terms are numerically equal series is oscillatory series oscillates finitely when terms are numerically increasing series oscillates infinitely when terms are numerically decreasing series is either convergent or oscillatory it depends on the fact that limit n tends to infinity u n 0 है कि नही है इस केस में अगर u n यू n माने numerical value अफने यू n की limit 0 हो जाए तो series convergent और u n की value 0 ना हो तो series oscillate करेगा now limit n tends to infinity u n यू n यू n याद है याद है न है x to the power n अपान और x क्या है एक से छोटी संख्या है तो देखो एक से छोटे संख्या पर infinity power लगा होगे तो 0 आएगा यह होगे 0 अपान infinity currently की सिंस limit x tends to infinity x to the power n is equal to 0 as x is less than 1 and this is 0 into 1 upon infinity 0 into 0 equal to 0 hence by Leibnese test hence by Leibnese test sigma minus 1 whole to the power n plus 1 u n is convergent is convergent is case के लिए for x less than 1 कुछ data हम इदर कोने में note कर ले रहा जगा बना के क्या क्या un बरावर क्या था x to the power n upon n है नए और un upon un plus 1 बरावर हमने निकाला था भी 1 plus 1 by n यह लिखा रहे और into 1 upon x बस और एक रिजल्ट हमने निकाला भी कि sigma minus 1 whole to the power n plus 1 un is convergent for x less than 1 इदर रिजल्ट इसी लिखते चले जाएंगे वो दिखा ही पड़े आपको तब ही तुम समझाएंगे न इस यारा करके आगे बढ़ता है when x is equal to 1 अब केस हम उठाते है when x is equal to 1 इस केस को देखे sigma minus 1 whole to the power n plus 1 un is equal to sigma minus 1 whole to the power n plus 1 x to the power n upon n is equal to sigma minus 1 whole to the power n 1 upon n क्या ख्याल है x equal to 1 रख दिये न और यह बराबर कितना अर्यो है यह n plus 1 है यह बराबर क्या आएगा n बराबर 1 रखने से 1 minus 1 by 2 plus 1 by 3 minus 1 by 4 plus 1 add in infinitum यह series divergent series है आपको याद होने चाहिए नहीं आदे कोई बात नहीं un is equal to 1 upon n un plus 1 is equal to 1 upon n plus 1 un upon un plus 1 is equal to n plus 1 upon n is equal to 1 plus 1 upon n greater than 1 for all n implies that un is greater than un plus 1 for all n it means that it means that यह सब के सागया जो उपर लिखा हुआ है the terms are numerically decreasing the terms are numerically decreasing also limit n tends to infinity un is equal to limit n tends to infinity 1 upon n is equal to 0 10 by Leibnese test 10 by Leibnese test sigma minus 1 to the power n plus 1 un is convergent is convergent for x is equal to 1 एक रिजल्ट हम लोगो नहीं और मिकाला sigma minus 1 whole to the power n plus 1 un is convergent for x equals to 1 अब बारी किसकी है अब बारी है when x greater than 1 की देखलो जान से फिर हम पूरा मिटाएंगे तब लिखाएंगे अगर ये आप पहला वीडियो देख रहे हैं वे ना तो पहली बात तो इस प्लेलिस्ट के सारे वीडियो करम से देखे दूसरी बात ये है कि हमारा एक प्लेलिस्ट है infinite series उसमें 30 वीडियोज है उन्हें भी आप देखिये पूरा उसके बाद फिर आप हमें comment करके बताईए कि आपको infinite series पे confident आपके अंदर create हुआ कि नहीं हुआ आप विश्वास आपका जगा कि नहीं जगा अगर आप किसी competition के त्यारी कर रहा है उसके syllabus के अनकूल ये पूरा material नहीं है तो नहीं है ये हमने बिश्वास के बच्चों के लिए बना रखा है किसी भी competition में अगर ये काम आ रहा है तो आपको ये मदद करेगा ये foundation बनाएगा और मदद भी करेगा ये जड़ भी बनाएगा और तना भी बनाएगा बकिया और अपना साखा पत्ती फोल भल अपनी महनस से अब बना लेंगा वें एक्स ग्रेटर दन बन यू न अपान यू न प्लस वन इस एक्वल तो वन प्लस वन बाई एन इंटो वन अपान एक्स हाँ यहाँ पर एक चीज़ और लेदा है इन दिस केस अच्छा लगेगा इन दिस केस अगर एक्स एक्से बड़ा है तो वन अपान एक्स एक्से छोटा होगा अब देखो यहाँ पर पंगा फस रहें ये नमबर एक्से बड़ा है यह number एक से छोटा है तो एक से बड़ा number और एक से छोटा number का आपस में गुना करेंगे तो हमें guarantee नहीं है कि जो आएगा product वो एक से बड़ा होगा, एक से छोटा होगा, एक के बराबर होगा if that is, un upon un plus 1 is equal to a number greater than 1 into a number less than 1. यह, यह situation हमारे पास है, it is not possible to say, it is not possible, देखो गया, मालो एक से बड़ी संख्या आठ है, एक से छोटी संख्या हम एक बटा दो लेलें, ते इन दोनों का प्रोड़क्त कितना है, फोर जोकी एक से बड़ा है, एक से बड़ी संख्या टू भी तो है, और एक से छोटी संख्या वन अपान टू है, तो इनका प्रोड़क्त क्या हो यहागा, वन हुआ लग नहां की और अब एक से बड़ी संख्यां ठीज ले नहीं हम कुछ माली मेले हैं अ हॉआ सब इन तू एक से चोटी संख्या हाँ one by two कर दे तो अब one by two कर दिया तो कितना है बताईए one point one में दो से भाग दे रहा है तो हो जागा zero point zero point बताईए zero point five five है ना पच्पंदूनी 110 होता है one point one zero में दो से भाग देना है भाई भाग नहीं जाएगा दस मलो लगा दिया तो ग्यारा में जाएगा दो पंजे दस और फिर बचाए एक दस दो पंजे दस इतना है तो 0.55 एक से कम है तो एक से बड़ी संख्या में एक से बड़ी संख्या में एक से छोटी संख्या से हम गुणा करें तो गारंटी नहीं है कि एक से बड़ी संख्या आएगी कि एक के बरबर आएगा एक से छोट आएगा it is not possible to say whether this product, this product is greater than 1, equals to 1 or less than 1. प्याएश्या एक बाएगा एक से लेटोच में एक से राइगा एक प्याएगा लेकिन अगर n को हम बहुत ज़्यादा बढ़ा दे तो 1 अपान n tends to 0 हो जाएगा तो यह 1 को tend करेगा फिर सिर्फ 1 अपान x बचेगा but when n is very large when n is very large comma 1 plus 1 upon n tends to 1 and so un upon un plus 1 tends to 1 upon x और 1 upon x क्या होगा एक से कम which is less than 1 which is less than 1 इसका मतलब n हम चाहे जितनी बड़ी संख्या ले ले ले, n चाहे जितना बड़ा ले ले एक लाग, दो लाग, दस बीस लाग, एक करोन ले ले ले, n लंबर अब टर्म से तो बता रहा है कुछ भी फिक्स कर लें बहुत बड़ी संख्या फिक्स कर लें उसके बाद UN upon UN plus 1 एक से छोटा हो जाएगा दस आफ्टर certain terms after certain terms UN upon UN plus 1 less than 1 implies that UN less than UN plus 1 implies that terms are terms are numerically terms are numerically increasing जैसे N बराबर हम एक करोन ले ले हैं इसका मतलब शुरू से एक करोन पदों को हम छोड़ दे हैं infinite series यह जीन है तो शुरू कि एक करोन पदों को आप ओमिट कर दो तब भी तो infinite series बचेगा तो उसका nature वही होगा जो पहले का nature है क्योंकि आप जानते हैं finite number of terms यह finite कितना भी बढ़ा के होना हो finite होना चाहिए बस finite number of terms को किसी भी infinite series में से omit कर दे छोड़ दे हटा दे तो उसके convergence पर असर नहीं पड़ता है उसके nature पर असर नहीं पड़ता है terms are numerically increasing आ गया इसका मतलब क्या हुआ series oscillate करेगे तो यह पूरे केस डिसकस हो गए sigma minus one whole to the power n plus one un is oscillatory oscillatory for x greater than one तो logarithmic series जो की एक alternating terms power series है उसके हम convergence की चर्चा पूरी तरीके से कर दिये x less than one के लिए convergent x equals to one के लिए convergent x greater than one के लिए oscillatory thank you अब अगले वीडियो में यह वीडियो नमबर यह वीडियो नमबर फाइव था न अब अगले वीडियो में आपको हम absolute convergence के बारे में बिस्तार से बताएंगे क्योंकि हमें radius sub-convergence अगर बताना है न तो उसमें absolute convergence के भूमी का बहुत ही महत्तप होना है बिना absolute convergence बिलकुल इस्पस्ट किये आपको अच्छा नहीं लगेगा थैंक्यू अरे बच्च हमें बिलकुल गच्छा के बाचएंगे नहीं नहीं लगेगाँ थैंक्या की उस्त फेंक्या नहीं